नमस्कार बच्चों, फाइनली आपका क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ का रिजल्ट आ चुका है और आप अब तैयारी करें होंगे अपनी बोर्ड क्लास की, क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ की। यहाँ पर मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं आपके क्लास नाइन्थ के वो पास हो चुके हैं। आपने भी रिजल्ट देखा होगा, चेक किया होगा, ग्रुप में आपको रिजल्ट मिला होगा तो आपने कंपेयर किया होगा कि नियर अबाउट 95% के आसपास स्टूडेंट्स हैं वो पास हो चुके हैं। अब कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनको री एग्जाम देना है, तो यहाँ पर कई टाइप के कमेंट्स आपके मुझे मिल रहे हैं। एक तो डिटेल मार्क्स के रिगार्डिंग, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आपने कमेंट बॉक्स में देखा होगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपने मार्क्स शेयर किए हैं, परसेंटेज शेयर किए हैं, क्लास में अपनी पोजीशन शेयर की है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको सिर्फ ये पता चला है कि वो पास हुए हैं या फिर फेल हुए हैं। तो ये जो डिटेल रिजल्ट है वो कैसे देख सकते हैं, कहाँ से उनको मिलेगा, वो हम बात करेंगे। बात करेंगे जिन स्टूडेंट्स को री एग्जाम मिला है उनका आगे क्या होने वाला है, किस टाइप की उनको प्रिपरेशन करनी है, और साथ-साथ वर्कशीट को लेकर के ये वर्कशीट कब आने वाली है, कहाँ तक पहुँच गई, ये भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं रिजल्ट की, डिटेल रिजल्ट की। जो डिटेल रिजल्ट आपके साथ स्टूडेंट्स शेयर करें, कमेंट बॉक्स में आपने देखा होगा, जो परसेंटेज आपके साथ शेयर करें, क्लास में पोजीशन शेयर करें, तो ये डिटेल रिजल्ट आप खुद चेक नहीं कर सकते। इसके लिए आपको अपने क्लास इंचार्ज से कॉन्टैक्ट करना है, उनसे रिक्वेस्ट करनी है। ओके, अगर आप रिक्वेस्ट करोगे तो उनके पास डिटेल में रिजल्ट अवेलेबल है। जब रिजल्ट आया था तो सबसे पहले ये डिटेल में अवेलेबल हुआ था स्कूल को, तो वो आपके साथ ग्रुप के थ्रू या फिर पर्सनली शेयर कर सकते हैं। ओके, इसके लिए आपको रिक्वेस्ट करनी है। रिक्वेस्ट करने का मतलब ये होता है कि क्लास इंचार्ज है, जनरली तो ये हुआ है कि उन्होंने अपने आप ग्रुप में, क्लास ग्रुप में शेयर किया है, लेकिन अगर नहीं किया तो आप उनसे रिक्वेस्ट कीजिए। अगर फिर भी नहीं किया जाता है तो आप अपने फेवरेट टीचर से रिक्वेस्ट कीजिए, वो शायद अरेंज आपको करवा देंगे। वहाँ से आप अपने ही नहीं अपनी पूरी क्लास के स्टूडेंट्स के मार्क्स चेक कर पाओगे कि आपको मिड टर्म में कितने मार्क्स मिले, इंटरनल असेसमेंट में कितने मार्क्स मिले, टोटल मार्क्स कितने, परसेंटेज है वो भी कैलकुलेट कर पाओगे। ओके, पहली चीज़ कि आपको कहाँ से मिलेगा, आप अपने आप कहीं से भी कोई भी लिंक अवेलेबल नहीं है जिससे आप चेक कर पाओगे। उसके बाद दूसरी बात आती है कि जिन स्टूडेंट्स को री एग्जाम मिला है, मैथ्स में, साइंस में, या काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके जैसे थ्री सब्जेक्ट में भी री एग्जाम है, कुछ ऐसे भी हैं जिनके ऑल सब्जेक्ट में री एग्जाम है, एग्जाम दिए लेकिन उनको अच्छे मार्क्स नहीं मिले, तो उनका क्या रहेगा। तो अभी तक उसके बारे में कोई सर्कुलर नहीं आया। जैसा कि हमने लास्ट सर्कुलर में बात की थी तो उसमें दिया गया था कि री असेसमेंट होगा। री असेसमेंट किस बेस पे होगा? आपकी इंटरनल असेसमेंट है, यानी आपकी वर्कशीट, आपके प्रोजेक्ट वर्क है, वो चेक किए जाएंगे। दूसरे ये कि हो सकता है, क्योंकि क्लियर नहीं है, हो सकता है आपका ऑनलाइन एग्जाम भी हो, तो उसके रिगार्डिंग आपको जल्दी विद इन वन और टू डेज आपको एक डिटेल सर्कुलर मिलेगा DOE की तरफ से, उसमें मेंशन किया जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं उनको स्कूल की तरफ से एक अलग ग्रुप बना दिया गया जिनका रीअसेसमेंट होना है, और उनको एक मैसेज भी दे दिया गया कि जैसे ही इंस्ट्रक्शंस आएंगे DOE की तरफ से आपको यहीं पर शेयर किए जाएंगे। ओके, तो आपको लगातार टच में रहना अपने स्कूल के, अपने टीचर्स के, ताकि रीअसेसमेंट हो, जो भी प्रोसेस रहेगी वो आपको बताई जा सके। क्योंकि पहले जो, अ, हमारे डिप्टी सीएम जो मनीष सिसोदिया जी हैं, उनकी लाइव में तो ये कहा गया था कि आपका रीअसेसमेंट आपके इंटरनल असेसमेंट के बेस पर होगा कि आपने वर्कशीट, आपके प्रोजेक्ट वर्क है या पीटी एग्जाम है वो कैसे हुए, तो उस बेस पर सोचा जा सकता है आपको प्रमोट कर दिया जाए या फिर प्रमोट ना किया जाए। लेकिन साथ ही साथ जब DOE की तरफ से डिटेल सर्कुलर दिया गया था तो उसमें बात की गई थी कि जुलाई के सेकंड वीक में रीअसेसमेंट होगा और उसका एक शेड्यूल आएगा। अगर शेड्यूल आता है इट मीन्स आपका ऑनलाइन एग्जाम होना है, तो आपको सिर्फ ये वेट नहीं करना कि सर्कुलर कब आएगा। आप जिन सब्जेक्ट में रीअसेसमेंट है तो आप फर्स्ट थ्री फोर चैप्टर्स है एटलीस्ट वो रिवाइज कर लीजिए। फर्स्ट थ्री फोर चैप्टर्स जो कि मोर देन इनफ रहेंगे पासिंग मार्क्स के लिए, तो उनके ऊपर आप फोकस कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपको सिर्फ करने हैं, क्योंकि इतना डिटेल में तो अगर जाते तो हो सकता है आपकी रीअसेसमेंट नहीं आती। तो यहाँ पर रीअसेसमेंट की बात होगी, आपके रिजल्ट या पोजीशन की बात होगी। बात आती है वर्कशीट की, वर्कशीट का वेट किया जा रहा है। तो वर्कशीट के रिगार्डिंग अभी जो टीचर्स से जो आपका रिजल्ट आया उसके बाद आपके एडमिशन होने हैं नेक्स्ट क्लास में, तो वो वर्क काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, पेपर वर्क है स्टूडेंट्स के, कहीं पर भी मिसमैच हो रहा है डेटा तो वो भी चेक किया जाना है एडमिशन विड्रॉल रजिस्टर से, तो उसमें कुछ टाइम लगेगा। इसलिए वर्कशीट एक्सपेक्टेड है, नॉट श्योर। जो हमें बताया गया, हमें एक अभी ये बताया गया कि जुलाई से, ये फर्स्ट ऑफ जुलाई से हो सकता है या फिर फिफ्थ ऑफ जुलाई से, यानी कि मंडे है, तो तब से आपकी वर्कशीट आपको मिलना शुरू होगी। तो need not to worry, worksheet आनी है, आनी ही आनी है और पूरे साल आपको वर्कशीट ही करनी है, तो इतना भी जल्दबाजी ठीक नहीं है। अभी आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक ले लीजिए, प्रेफरली आपको क्या लेना है, आप प्रेफर कीजिए रजिस्टर को, रजिस्टर लीजिए, उसमें आपको वर्कशीट करनी है तो उनको कवर अप कर लीजिए। तो ये सारी अपनी तैयारियां पूरी रखिए, वर्कशीट आएगी तो उनको आप साथ साथ करते जाओगे। ओके, तो आज की इस अपडेट में बस इतना ही। अगर आपके फिर भी कोई डाउट या क्वेश्चन रहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, रिप्लाई देने की कोशिश की जाएगी। साथ ही साथ जो स्टूडेंट्स टेलीग्राम के ऊपर नहीं है तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पर कई बार आपके क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपके इंडिविजुअल पर्सनल क्वेश्चन होते हैं, यानी कॉमन क्वेश्चन नहीं होते। तो कॉमन क्वेश्चन अगर आपके नहीं है तो वो हम डिस्कस यहाँ वीडियो के थ्रू नहीं कर सकते, वहाँ पर टेलीग्राम पर रिप्लाई देना मेरे लिए ईजी रहता है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। तो इस एपिसोड में, इस वीडियो में, इस अपडेट में बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.